दोस्तों very good morning to all of you. Target Study IQ के आज के शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज का जो हमारा पहला प्रश्न बना है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। दोस्तों, हाल ही में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस 2020 की रिपोर्ट है, इसको किसके द्वारा जारी किया गया है? यहाँ पर देखिए, ये जो रिपोर्ट होती है जिसका हिंदी में मतलब होता है व्यापार करने में आसानी, यानी कि किसी भी देश के अंदर में कोई नया व्यापार करने के लिए कितनी आसानी होती है, कितने प्रोसीजर जो होते हैं, आ, कितना आराम से कोई एक नया व्यापार शुरू कर सकता है। इस मामले में ये जो रिपोर्ट है ये किसके द्वारा तैयार की गई है? तो आंसर हो जाएगा इसको वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। विश्व बैंक के द्वारा ease of doing business report को हर साल जारी किया जाता है। इसी प्रकार से वर्ष 2020 की जो ease of doing business report है ये लॉन्च कर दी गई है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं डूइंग बिजनेस 2020, ठीक है। तो आ, कितनी आसानी से काम शुरू कर सकते हैं वो रिपोर्ट जारी हो चुकी है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। इस बार क्या हुआ है, चूँकि 2020 चल रहा है तो 2020 की पूरी रिपोर्ट आ चुकी है। साथ ही साथ में वर्ष 2018 की जो ease of doing business report है इसको एक बार फिर से जारी किया गया है। ऐसा क्यों किया गया है? ऐसा इस वजह से किया गया है क्योंकि 2018 में जब इस रिपोर्ट को बनाया गया था तो चार ऐसे देश थे जिन्होंने अपने देश का डाटा जो है वो गलत दिया था। गलत डेटा सबमिट करने की वजह से अब 2018 वाली रिपोर्ट को करेक्शन करने के बाद में एक बार फिर से जारी कर दिया गया है। अब ये कौन से चार देश हैं जिन्होंने गलत डेटा दिया था? पहला है चाइना, हर उल्टे सीधे कामों में चाइना का नाम आता है। दूसरा है यूएई, तीसरा है सऊदी अरेबिया और चौथा है अजरबैजान। इन चार देशों ने गलत डेटा दिया था, जिस वजह से 2018 वाली जो रिपोर्ट है इसको करेक्शन करने के बाद में 2020 में एक बार फिर से लॉन्च कर दिया गया है। दोस्तों, एक बहुत ही फेमस क्वेश्चन बनता है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस 2020 यानी कि व्यापार करने में आसानी 2020 रिपोर्ट में भारत की रैंक कौन सी आई है? आंसर हो जाएगा कि भारत की इसमें जो रैंक है वो आई है, तो आंसर यहाँ पर सी सही हो जाएगा कि हाल ही में ease of doing business report 2020 में भा, भारत की रैंक आई है 63। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर।
अब इसमें कुछ और फैक्ट हैं जो कि हमें पता होने चाहिए, जैसे कि इस बार ये जो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की रिपोर्ट है ये कौन सा संस्करण लॉन्च किया गया है, तो ये सत्रहवां संस्करण है जिसको हाल ही में लॉन्च किया गया है। अब इसमें कभी-कभी, अ, कौन सा देश इसमें पहले स्थान पर है ये एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि पहले स्थान पर आया है न्यूजीलैंड, दूसरे स्थान पर आया है सिंगापुर और तीसरे स्थान पर आया है हांगकांग चाइना। ठीक है, और इसमें इंडिया का रैंक आया है तिरसठ, सिक्सटी थ्री। तो आपको सिक्सटी थ्री इंडिया और फर्स्ट रैंक है न्यूजीलैंड, ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। दोस्तों चूंकि इस रैंक को वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया जाता है तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे विश्व बैंक के बारे में। तो वर्ल्ड बैंक के बारे में समझते हैं। वर्ल्ड बैंक के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है डेविड आर मलपास। इसका हेडक्वार्टर जो है विश्व बैंक का Washington DC, United State of America. ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखेंगे, आपको एग्जाम में मदद करेगा। दोस्तों अगले क्वेश्चन पर जाने से पहले आपसे बताना चाहूँगा कि हमारा जनवरी से लेकर नवंबर तक का जो PDF है मंथ वाइज टॉपिक वाइज, ये अभी इस पर एक डिस्काउंट चल रहा है, बहुत ही बम्पर डिस्काउंट पर आपको मिल रहा है। आप जल्दी से जल्दी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से जाकर आप इस PDF को परचेज कर सकते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में एक electro, hydro electric power plant बन रहा है जिसका नाम है Kopili, lower Kopili hydro electric power plant Bharat के किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है, बनाया जा रहा है? तो आंसर हो जाएगा कि भारत के राज्य असम में, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा कि भारत के राज्य असम में lower Kopili hydro electric power plant जो है इसका निर्माण किया जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस समय ये प्लांट चर्चा में क्यों चल रहा है? क्योंकि हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी ने इस प्लांट को बनाने के लिए लोन दिया है 231 मिलियन डॉलर, जो होता है लगभग 1700 करोड़ रुपए के आसपास में होता है। इसके लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने लोन ऑफर किया है। एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कौन से देश में है, ये जल्दी से देखते हैं कौन बता पाता है। कि दिसंबर 2020 में बिजली के क्षेत्र में कौशल विकास के लिए पहला उत्कृष्टता केंद्र, यानी कि बिजली के क्षेत्र में स्किल डेवलपमेंट के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस भारत के किस शहर में शुरू किया गया है? तो पहली बार देश में ऐसा कोई सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाया गया है और इसको गुरुग्राम में स्थापित किया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि भारत के गुरुग्राम शहर में एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाया जा रहा है स्किल डेवलपमेंट के क्षेत्र में, किसमें? इलेक्ट्रिसिटी, बिजली के क्षेत्र में इसमें यहाँ पर स्थापित किया जा रहा है। इसमें आप देख सकते हैं लिखा है Skill India establishes first centre of excellence, यानी कि पहली बार ऐसा कोई सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किया जा रहा है। किस चीज़ के लिए? फॉर स्किल डेवलपमेंट, स्किल को डेवलप करने के लिए। In the power sector, power sector में स्किल को डेवलप करने के लिए ये वो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है जिसको हाल ही में स्थापित किया गया है। और यहाँ पर इसके इनॉग्रेशन का ये आप लॉन्चिंग इवेंट का फोटो देख सकते हैं। और ये जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस सेंटर बना है, यहाँ पर युवाओं को स्किल डेवलप किया जाएगा, उनको बिजली और सौर ऊर्जा के क्षेत्र में किस तरीके से काम करना है ये सब कुछ यहाँ पर सिखाया जाएगा। तो इसको गुरुग्राम में स्थापित किया जा चुका है। चूँकि इसको गुड़गांव में स्थापित किया जा रहा है, गुड़गांव में गुरुग्राम में एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है national institute of solar energy, वहाँ पर इसको स्थापित किया जा रहा है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में Indian, Indian Ocean Rim Association, Hind, Hind Mahasagar rim association, जिसको शॉर्टकट में आई ओ आर ए के नाम से जाना जाता है, तो हाल ही में Indian Ocean Rim Association I O R A के तेईसवें सदस्य के रूप में किस देश को शामिल किया गया है? तो यहाँ पर दोस्तों आई ओ आर ए जो है इसके तेईसवें सदस्य के रूप में फ्रांस देश को शामिल किया गया है। फ्रांस इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस बार ये जो आई ओ आर ए का मीटिंग हुआ है ये 17 दिसंबर को ऑर्गेनाइज किया गया है और इस बार इस मीटिंग का 20वां संस्करण आयोजित किया गया है। इस बार ये जो मीटिंग हुई है इसकी अध्यक्षता कौन से देश ने करी है? तो यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरेट्स नाम के देश ने इस बार इसकी अध्यक्षता करी है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इस मीटिंग की जो थीम है, इस मीटिंग की जो थीम है वो है promoting a shared destiny and path to the prosperity in the Indian Ocean. ये इस बार की इस मीटिंग की थीम है जो कि आपको पता होना चाहिए। इसके बाद में आई आर ओ ए के बारे में समझते हैं। आई आर ओ ए इसकी स्थापना हुई थी 7 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे को। इसका जो मुख्यालय है वो है मॉरिशस में, ये भी आपको पता होना चाहिए। चलते हैं Current Affairs के अगले शानदार क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन बनेगा कि हिमाचल प्रदेश में लागू किए गए जबरन धर्मांतरण कानून का उल्लंघन करने पर कितने वर्ष की सजा का प्रावधान रखा गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सेवन ईयर्स, सेवन ईयर्स, सात साल की सजा का प्रावधान यहाँ पर किया गया है। हिमाचल प्रदेश में हाल ही में इस कानून को मान्यता दे दी गई है जिसमें जबरन अगर किसी का आप रिलीजन चेंज करवाते हैं तो उसमें उस केस में लिप्त पाए जाने पर सात साल की आपको सजा हो सकती है।
तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश के बारे में समझते हैं। हिमाचल प्रदेश की स्थापना एक नवंबर 1956 को की गई थी। इसकी राजधानी समर कैपिटल है शिमला और विंटर कैपिटल है धर्मशाला। गवर्नर का नाम है बंडारू दत्तात्रेय और इसके सीएम का नाम है जयराम ठाकुर। आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन है कि हाल ही में उन्नत hypersonic wind tunnel, advanced hypersonic wind tunnel test centre, यहाँ पर एक वर्ड मिसिंग है, टेस्ट सेंटर विकसित करने वाला भारत का भारत दुनिया का कौन सा देश बना है? तो इस टाइप की एक टेस्ट फैसिलिटी शुरू करने वाला भारत दुनिया का तीसरा देश बना है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और हाल ही में चाइना इस चीज़ को लेकर बड़ा परेशान था कि भारत इस समय इस टेक्नोलॉजी की टेस्ट लैब स्थापित करने वाला दुनिया का तीसरा देश बन गया है। किस चीज़ की? एडवांस्ड हाइपरसोनिक विंड टनल स्थापित करने वाला दुनिया का तीसरा देश बना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो शुभारंभ है ये डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी के द्वारा किया गया है। तो ये इनका फोटो भी देख सकते हैं। लिखा है Rajnath Singh inaugurates India's first hypersonic wind tunnel test facility in Hyderabad. ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में नेशनल मैथमेटिक्स डे, राष्ट्रीय गणित दिवस जो है प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो ये 22 दिसंबर को हर साल मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हर साल प्रत्येक वर्ष 22 दिसंबर 22 दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे, राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप इसका फोटो भी देख सकते हैं। नेशनल मैथमेटिक्स डे 22 दिसंबर को मनाया जाता है। और किस वजह से मनाया जाता है? ये भारत के महान मैथमेटिशियन श्रीनिवासन रामानुजम के बर्थ को आ, उनके जो गणित के क्षेत्र में उन्होंने काम किए थे उसको याद करने के लिए इनके जन्म दिवस के अवसर पर इसको मनाया जाता है। हाल ही में एक मुख्य विश्व विश्व कप ऑर्गेनाइज किया गया है। तो क्वेश्चन बनेगा कोलोन मुक्केबाजी विश्व cup 2020, Cologne boxing world cup 2020 में भारतीय मुक्केबाजों ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो अगर टोटल मेडल टैली की बात करें तो उसमें कुल मिलाकर नौ पदक भारत ने जीते हैं। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा कि भारत ने कोलोन मुक्केबाजी विश्व कप 2020 जो कि हाल ही में फिनिश हुआ है, उसमें कुल नौ मेडल जीते हैं। तो इसमें आप भारतीय मुक्केबाजों की टीम देख सकते हैं, जिसमें लिखा है Indian boxers bags nine medals, नौ मेडल्स उन्होंने जीते हैं और finishes second in the overall medal list, यानी कि टोटल परफॉर्मेंस की अगर बात करी जाए तो कुल जितने भी मेडल्स हैं उसमें भारत जो है दूसरे स्थान पर आता है। कुल मिलाकर ये जो नौ पदक इंडिया ने जीते हैं, इसमें तीन गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मेडल जीते गए हैं। ये जो मुक्केबाजी है, कोलोन मुक्केबाजी विश्व कप, इसको 16 से 20 दिसंबर तक जर्मनी के कोलोन में आयोजित किया गया था। ये भी आप लोग याद रखिएगा कौन से देश में, जर्मनी के कोलोन देश में, कोलोन शहर में आयोजित किया गया था। फाइनल जो लिस्ट बनी है उसमें इंडिया जो है ये दूसरे स्थान पर आता है और पहले स्थान पर आता है जर्मनी ने कुल 16 मेडल जीतकर इस लिस्ट में पहला स्थान अपने नाम किया है। तो जर्मनी पहला और भारत इसमें दूसरा स्थान पर आता है। भारत का दोस्तों जो बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया है बी एफ आई, उसके अध्यक्ष का नाम है अजय सिंह। इसका मुख्यालय जो है ये है नई दिल्ली में, ये भी आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा, नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल 2020 के कौन से संस्करण का आयोजन 9 से 19 से 20 दिसंबर तक आयोजित किया गया है? तो इस बार ये जो नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया है ये इसका आठवां संस्करण था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल 2020 जो आयोजित किया गया है इसका आठवां संस्करण हाल ही में आयोजित किया गया है। इस फेस्टिवल को नॉर्थ ईस्ट के असम के गुवाहाटी में ऑर्गेनाइज किया गया है। आप इसका फोटो भी देख सकते हैं, लिखा है नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल 2020, जिसको पहली बार असम में आयोजित किया गया है। 19 तारीख और 20 तारीख दो दिन इस फेस्टिवल को आयोजित किया गया है। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है, अंतर्राष्ट्रीय महिला महासंघ फुटबॉल महासंघों के लिए फीफा 2020 की रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Thank you for watching this video.